हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ पार्टनरशिप के बारे में। पार्टनरशिप का प्रैक्टिकल और कुछ कुछ थ्योरी पोर्शन भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो ये सबसे पहले ये किन किन स्टूडेंट्स लोग के लिए काम आएगा? सबसे पहले क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए, बीकॉम फर्स्ट ईयर के लिए, और जो C S C M A aspirants हैं उनके लिए भी ये काम आएगा ये वीडियो, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, सबसे पहले आप लोग को एक फॉर्मेट दिख रहा होगा। ये फॉर्मेट का पहले तो हमको अभी काम नहीं है, सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन देखेंगे थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चैप्टर का नाम है पार्टनरशिप, चैप्टर का नाम है पार्टनरशिप, ठीक है। पार्टनरशिप मतलब क्या समझते हो? जब दो या दो से ज्यादा लोग, जब दो या दो से ज्यादा लोग किसी काम को करने के लिए और फिर उस काम से जो भी प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट को इक्वल बांटने के लिए या जिस रेशियो में बांटने के लिए अगर एग्री करते हैं तो उसको बोला जाता है पार्टनरशिप, ठीक है। इंग्लिश में बोलूं तो when more than two, when two or more than two person agrees to operate any business and share the profit and loss equally or any kind of ratio and that business should be legal or that any of the activity should be legal, वही क्या कहलाएगा? पार्टनरशिप कहलाएगा। Is it clear? अच्छा, पार्टनरशिप में क्या चीज होता है? अगर मान के चलिए दो पार्टनर्स हैं ए और बी, अगर दो पार्टनर्स एक साथ एग्रीमेंट कर रहे हैं किसी बिजनेस को ग्रो करने के लिए या किसी भी चीज को ऑपरेट करने के लिए, तो उनके बीच में फ्यूचर में कॉन्फ्लिक्ट ना आकर ना आए करके पार्टनरशिप डीड बनाया जाता है, ठीक है। पार्टनरशिप तो आप लोग को समझ में आ गया। अब इसके बाद आता है पार्टनरशिप डीड। डीड मतलब एक तरह के से बोल सकते हैं हम लोग एग्रीमेंट होता है, ठीक है। क्या होता है ये? एग्रीमेंट होता है। बेसिकली डीड जो होता है रिटर्न एग्रीमेंट होता है। Return agree partnership deed is a written agreement in which all the details, all the rules and regulation of the company और ऑफ the partnership और डिफरेंट पार्टनर्स are mention. Partner से रिलेटेड जो भी रूल्स रेगुलेशन रहेगा, जो भी चीजें रहेंगी, ठीक है, कंपनी से रिलेटेड हो गया, उनके प्रोफेशन से रिलेटेड जो भी वो लोग काम करेंगे, जो भी रूल्स रेगुलेशन होगा वो पार्टनरशिप डीड के अंदर आएगा। जैसे पार्टनर्स का आ, क्या इन्वेस्टमेंट रहेगा, मतलब कैपिटल कितना लगाएंगे वो लोग, ठीक है, ये सारी चीज डिटेल्स हम लोग इसमें मेंशन करते हैं। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या चार्ज करेंगे, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स कैसे चार्ज करेंगे, लोन का परसेंटेज क्या रहेगा, ठीक है, सैलरी क्या रहेगा, कौन से बेसिस से कमीशन दिया जाएगा, हर एक डिटेल इसमें मेंशन होता है। यहाँ तक उनका पार्टनर्स का नाम, पार्टनर्स जो से पार्टनरशिप फर्म बनेगा उसका नाम, उसका एड्रेस, हर एक चीज डिटेल इसमें रहता है, ठीक है। ये बनने का फायदा क्या हो जाता है कि फ्यूचर में कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। इन केस, इन केस अगर पार्टनरशिप डीड, यहां क्या है, पार्टनरशिप डीड एब्सेंस है, ठीक है, दो पार्टनर्स हैं ए और बी, उन्होंने गरीमत है कि उन्होंने एग्रीमेंट बनाया ही नहीं, ठीक है, तो उस केस में एब्सेंस ऑफ पार्टनरशिप डीड में क्या क्या रूल्स रेगुलेशन एप्लीकेबल होंगे, ये चीज मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये प्रैक्टिकल बनाने से पहले पार्टनरशिप डीड बना दिया है तो क्वेश्चन में जिस हिसाब से दिया रहेगा आप लोग को परसेंटेज, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का रेट, जो भी चीज उस हिसाब से चलना है। लेकिन अगर ये मेंशन कर दिया हो कि पार्टनरशिप डीड नहीं बनाया गया है, एब्सेंट है, ठीक है, तो उस कंडीशन में हम लोग को चार या पांच चीजें जाननी पड़ेगी। सबसे पहले interest on loan six percent charge होता है। इंटरेस्ट ऑन लोन कितना परसेंट? Six percent. सेकेंड चीज interest on drawing, interest on drawing बिल्कुल भी चार्ज नहीं होता, ये चीज याद रखिए। तीसरा है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ये भी बिल्कुल चार्ज नहीं होता, कुछ चार्ज नहीं करेंगे, ठीक है, ये चीज होगा ही नहीं, ये चीज नहीं होगा, ये चीज नहीं होगा। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कोई चार्ज नहीं करेगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज नहीं करेंगे। चौथा क्या रहेगा, प्रॉफिट एंड लॉस कैसे शेयर होंगे, इक्वल शेयर होंगे, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस रेशियो क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, that means one ratio one, ठीक है। एक पांचवा चीज क्या है आपका, किसी को भी सैलरी नहीं मिलेगा, कमीशन नहीं मिलेगा, या कोई भी तरह का रेमुनरेशन किसी भी पार्टनर्स को नहीं मिलेगा अगर पार्टनरशिप डीड नहीं बना है तो, ठीक है। तो ये चीज को याद रखिए, ये थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले पार्टनरशिप जो पूछा जाता है दो से तीन मार्क्स के लिए पूछा जाता है पार्टनरशिप का मीनिंग, फिर उसके बाद पार्टनरशिप डीड का मीनिंग पूछा जाता है दो तीन मार्क्स के लिए, ठीक है। तीन नंबर के लिए what are the rules applicable in the absence of partnership deed, ये चीज पूछा जाता है। तो ये सारे रूल्स है एप्लीकेबल है, जिसमें से आपको दो चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन लोन छह परसेंट चार्ज होता है, कंफ्यूज नहीं होना, interest on loan, drawings, capital तीनों चीज दिया है, लेकिन इंटरेस्ट ऑन लोन कितना परसेंट, छह परसेंट, और प्रॉफिट एंड लॉस इक्वल, बाकी कुछ भी चीज नहीं दिया जाता है, ये चीज को याद रखिए। क्लियर है यहां तक? अच्छा, अब क्वेश्चन बनाने से पहले ये चीज तो क्लियर हो गया, अब थोड़ा सा प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल क्लास इलेवन तक आपने क्या किया था, नेट प्रॉफिट निकालना सीखा था, ठीक है। नेट प्रॉफिट कैसे, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे, ट्रेडिंग अकाउंट, पीएनएल अकाउंट बनाते थे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करते थे, बैलेंस शीट बनाते थे, बैलेंस शीट बनाते थे। बैलेंस शीट से हम लोग को क्या मिलता था, यहां से या तो नेट प्रॉफिट मिलता था या तो नेट लॉस मिलता था। दो चीजें हम लोग को ऑब्टेन होती थी, एक नेट प्रॉफिट मिलता था और एक नेट लॉस। तो वही चीज इसके फर्दर का प्रोसेस क्या रहेगा, कैसे पार्टनर्स में बांटेंगे वो नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट को और नेट लॉस को, उसको इस टॉपिक में या क्लास ट्वेल्थ के इस पहले वाले चैप्टर में हम लोग देखेंगे, डील करने जा रहे हैं उस चीज से, ठीक है। देखिए फॉर एग्जाम्पल दो चीजें होंगी, ठीक है। पा-, सबसे पहले profit and loss appropriation account बनेगा। पहला चीज तो क्या है, अगर हम पार्टनरशिप, अ, अकाउंट से डील कर रहे हैं तो ठीक है, तो क्या क्या प्रैक्टिकल्स हम लोग को करना पड़ेगा। पहला है पार्टनर, एक मिनट रुकिए, profit and loss appropriation account बनाना पड़ेगा पहले। प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन मतलब, एप्रोप्रिएशन का मतलब ही होता है बंटवारा, ठीक है। जितने भी पार्टनर्स रहेंगे उनके बीच में जो प्रॉफिट का रहेगा बंटवारा। नेट प्रॉफिट दे दिया है, नेट प्रॉफिट अगर दिया है तो उसमें से जो भी खर्चे रहेंगे माइनस करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा इनकम रहेगा प्लस करेंगे, ठीक है। फिर उसका जो भी रिमेनिंग प्रॉफिट बचेगा उसको पार्टनर्स में बांट देंगे, ठीक है, वो चीज है। अच्छा, इसके बाद एक और हम लोग का चीज बनता है क्या, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन के बाद रिवैल्यूएशन अकाउंट।
Revaluation account. जब कोई नया पार्टनर एडमिट होता है या क्या कोई पुराना पार्टनर रिटायर होता है, ठीक है, तो हर एक एसेट्स लायबिलिटी का वैल्यू चेंज हो जाएगा, तो इसलिए रिवैल्यूएशन होता है, ठीक है, उसके लिए रिवैल्यूएशन अकाउंट बनता है। ये कौन से केस में है, एडमिशन के केस में है या तो रिटायरमेंट के केस में है। क्लियर है यहाँ तक? अच्छा, इसके बाद एक और बनता है, अगले चैप्टर में देखेंगे हम लोग रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है, क्या देखेंगे, रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है। रियलाइजेशन अकाउंट में एक फर्दर इसमें यह बोला जाता है कि कंपनी पूरी या आपकी जो पार्टनरशिप फर्म है वो पूरी बंद हो जाएगी, ठीक है, पूरा क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है। डिसोल्यूशन ऑफ the firm होगा तो रियलाइजेशन अकाउंट बनेगा। डिसोल्यूशन कौन से केस में होता है वो उस चैप्टर में देखेंगे। अभी तो हम लोग को बस पीएनएल Appropriation Account देखना है, तो हम लोग बस इसी चीज से देखेंगे, बाकी फर्दर प्रोसेस ये सब चीज है, ठीक है। अच्छा, ये तीनों के बाद हम लोग को पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ता है, तीनों के बाद बनाना पड़ता है, तो अभी हम लोग इसी को डील कर रहे हैं, तो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन से ही डील करते हैं, ठीक है। पीएनएल अप्रोप्रिएशन के बाद क्या बनता है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनता है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, क्लियर है। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट दो तरह से बनते हैं। एक, जब हम लोग क्या मानते हैं उसको, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट क्या है, फिक्स्ड माना जाता है। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट क्या माना जाता है, फिक्स्ड, ठीक है। पहला कंडीशन में अगर फिक्स्ड माना जाता है, कैपिटल को फिक्स्ड कैपिटल मानेंगे तो इसके लिए दो चीज बनेगा, ए और बी। ए में कैपिटल अकाउंट बनेगा जिसमें बस कैपिटल का रिकॉर्ड होगा, और एक में करंट अकाउंट बनेगा जिसमें जितने भी आपके खर्चे हैं, इनकम है, उन सब चीज का रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। दूसरा बनता है फ्लक्चुएटिंग। फ्लक्चुएटिंग मतलब चेंज हो सकता है, ठीक है। फ्लक्चुएटिंग में बस बनता है कैपिटल अकाउंट। ये चीज याद रखिएगा, बस नाम डिफरेंट है, इसमें कैपिटल को अलग ले लिया जा रहा है और करंट जो भी खर्चे हैं, फायदे हैं, उसको अलग ले लिया जा रहा है। फ्लक्चुएटिंग में ऐसा कोई मतलब नहीं है, कैपिटल अकाउंट में ही दोनों को मगअप कर दिया जाता है, मिक्स कर दिया जाता है। क्लियर है यहां तक? अब ये चीज याद रखिए, ठीक है, फिक्स्ड मतलब कोई भी partner fixed capital account, fixed partnership capital, partners capital account तभी बनाता है जब उसको उसका कैपिटल का अमाउंट चेंज नहीं करना होता है। क्लियर है यहां तक? ठीक है, बाकी उसमें कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, अगर आपको ये चीज आता है तो ये आएगा, ये चीज आता है तो ये आएगा। क्लियर है यहां तक? ठीक है, अब कैपिटल अकाउंट, करंट अकाउंट, इसका फ्लक्चुएटिंग का कैपिटल कैसे बनता है आगे देखेंगे। ठीक है, देखते हैं सबसे पहले profit and loss appropriation account के कैसे बंटवारा होगा। अब देखो क्वेश्चन में दो चीजें दिया रहेगा, या तो नेट प्रॉफिट दिया रहेगा तो नेट लॉस दिया रहेगा। ठीक है, जरूरी नहीं है कि आपको प्रॉफिट और लॉस एक साथ दे, इन दोनों में से एक चीज आएगा, इन दोनों में से क्या आएगा, एक चीज, या तो ये आएगा या तो ये आएगा। ठीक है, एक ही जगह एक ही टाइम में प्रॉफिट और लॉस हो सकता है कि एक ही साल में नहीं हो सकता, तो इसलिए अगर प्रॉफिट आता है तो क्रेडिट साइड लिखेंगे और लॉस आता है तो डेबिट साइड। एक चीज याद रखिए, जो profit and loss appropriation account है ना, ये नॉमिनल अकाउंट की तरह बनता है, और नॉमिनल अकाउंट में आप लोगों को तो पता ही है डेबिट क्या होता है, ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, all expenses and losses. और क्रेडिट क्या होता है, all income and gains, all income and gains. Clear है यहां तक? ठीक है। अब ये चीज को याद रखिए आप लोग, जैसे ये नॉमिनल अकाउंट में debit all expenses and losses होता है, ऑल इनकम एंड गेन्स, तो वैसे ही profit and loss appropriation account भी इसी रूल से चलता है। तो कंपनी के लिए जो भी, यहाँ मैं एक चीज बोल रहा हूँ, कंपनी के लिए जो भी एक्सपेंसेस और लॉसेस होगा और कंपनी के लिए जो भी इनकम एंड गेन्स होगा उसको ट्रीट करेंगे। आप अपने हिसाब से सैलरी इनकम है करके आप इनकम नहीं ले सकते हो। कंपनी के लिए या किसी भी पार्टनरशिप फर्म के लिए सैलरी क्या होगा, एक्सपेंडिचर होगा। तो उस हिसाब से हम लोग को ये चीज मानना है कि हम कंपनी के बिहाफ में या पार्टनरशिप फर्म के बिहाफ में बना रहे हैं, तो हम लोग उस हिसाब से वो एक्सपेंसेस या इनकम को ट्रीट करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, मैंने जैसे बताया, या तो प्रॉफिट होगा या तो लॉस, दोनों में से एक चीज आएगा। ठीक है, हमेशा याद रखिए डेबिट टू साइड आता है, क्रेडिट में बाई साइड आता है। ठीक है, प्रॉफिट होगा तो बाय बैलेंस बीडी प्रॉफिट जो भी अमाउंट रहेगा, अगर वही चीज लॉस आता है तो टू बैलेंस बीडी जो भी लॉस आएगा अमाउंट। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, अब देखिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जैसे कोई पर्सन है, ठीक है, पार्टनर्स है, वो कैपिटल पूंजी निवेश करने किसी भी पार्टनरशिप फर्म में पैसा लगा रहे हैं, तो उसके बदले वो लोग क्या एक्सपेक्ट करेंगे, इंटरेस्ट एक्सपेक्ट करेंगे, जिसको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोला जाता है। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, तो यहाँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है वो कंपनी के लिए खर्चा होगा, एक्सपेंडिचर होगा। कैसा एक्सपेंडिचर होगा, क्योंकि वो पार्टनर को पे कर रहा है, इसलिए ये डेबिट साइड चला गया। तो डेबिट में वही चीज तो देखिए, ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस आ रहा है, समझ में आया। दूसरा चीज इंटरेस्ट ऑन लोन, अगर कोई पार्टनर फर्म को लोन दे रहा है, यहां याद, ये याद रखिएगा, पार्टनर फर्म को लोन दे रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होगा बेटा, ठीक है, ये इंटरेस्ट चार्ज करेगा। कौन, पार्टनर्स इंटरेस्ट चार्ज करेगा, किसके अगेंस्ट, फर्म के अगेंस्ट, तो वो भी क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर हो जाएगा। ठीक है, अगर एक ही पार्टनर ने दिया है तो ए का नाम लिखेंगे, अगर दो लोगों ने दिया है तो interest on loan A B करके ऐसा करके हम लोग लिख देंगे। क्लियर है यहाँ तक? जैसे सैलरी है, किसी को सैलरी कमीशन रेमुनरेशन मिल रहा है, ठीक है, तो सैलरी कमीशन ए बी करके जो अमाउंट आएगा, फिर टोटल टैली करके जस्ट स्ट्रेट में उस अमाउंट को लिख देना है आपको। इसका मतलब यह है, जैसे अगर ए का अमाउंट 200 है, बी का 300, तो यहाँ पर 500 आ जाएगा जस्ट स्ट्रेट में। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, तो ये चीज को याद रखिएगा। और इसके अलावा और कोई भी सन्ड्री एक्सपेंसेस या अदर एक्सपेंसेस आते हैं वो डेबिट साइड में इसमें नीचे एडजस्ट कर सकते हो। जरूरी नहीं है हमेशा कि ये सारे एक्सपेंसेस दिए हुए हों, ठीक है, ये कभी-कभी क्या हो सकता है, कम भी हो सकता है, कभी-कभी ज्यादा क्वेश्चंस भी हो सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? वैसे ही कंपनी के लिए कुछ इनकम भी तो होगा, मतलब फर्म के लिए, पार्टनरशिप फर्म के लिए कुछ इनकम होगा। क्या होगा वो चीज, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ड्राइंग्स क्या होता है, जैसे मैं पार्टनरशिप फर्म में एक पार्टनर हूँ, ठीक है, मेरे को अगर पैसे की जरूरत पड़ गई तो मैं पार्टनरशिप फर्म से पैसा निकाल लूंगा, विड्रॉल अपने पर्सनल यूज के लिए, तो उस विड्रॉल फॉर पर्सनल यूज को क्या बोला जाता है, ड्राइंग्स। ठीक है, अब जब पार्टनर, पार्टनरशिप फर्म को लोन दे रहा है, कैपिटल दे रहा है, तो इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, तो अगर फर्म भी तो उसको पैसा देगा तो इंटरेस्ट चार्ज करेगा, तो वो होता है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कंपनी के लिए इनकम। क्लियर है यहाँ तक? तो ये चीज को मेंशन कर लेंगे। ठीक है, अब ये चीज याद रखिए, दोनों में से किसी का भी बैलेंसिंग फिगर आ सकता है, या तो इधर का ज्यादा या तो इधर का ज्यादा। ठीक है, बैलेंसिंग फिगर अगर इधर कम आ रहा है तो ये बैलेंसिंग फिगर लॉस होगा, अगर इधर कम आ रहा है तो प्रॉफिट होगा। तो इसको मैं एक मार्क कर देता हूं आप लोग के लिए।
ये दोनों में से एक ही चीज आएगा। और ये क्या होता है एक्चुअल में, balancing figure. B slash F का मतलब ये चीज समझिए, बैलेंसिंग फिगर। क्लियर है यहां तक? या तो ये आएगा या तो ये आएगा। जरूरी नहीं है कि प्रॉफिट ट्रांसफर हो लॉस ट्रांसफर हो। लास्ट में जो भी प्रॉफिट, अगर इधर का बैलेंस बच रहा है, बैलेंसिंग फिगर इधर है, ठीक है, तो प्रॉफिट बढ़ जाएगा पार्टनर्स में, ए बी सी जितने भी पार्टनर्स रहेंगे, ठीक है। मोस्टली क्या होता है, अगर ये कैपिटल रेशियो से बटेगा या तो क्वेश्चंस में दिया रहेगा two ratio three, four ratio three, five ratio four, कुछ भी तरह से रेशियो दिया जाता है। अगर अच्छा एक चीज बताइए, अगर यहां पर रेशियो मेंशन ना हो तो कैसे प्रॉफिट एंड लॉस को शेयर करोगे आप? इक्वल, बिल्कुल सही, क्लियर है यहां तक, ठीक है। वैसे ही लॉस में भी शेयर हो गया, या तो कैपिटल रेशियो से शेयर करोगे या तो क्वेश्चन में दिया रहेगा, ठीक है, या फिर आपको इक्वल शेयर करना है। यहां तक क्लियर है। अब इसके बाद आता है हम लोग पार्टनर्स के, मतलब पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में आएंगे। पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट, दो कंडीशन मैंने आप लोग को बताया था बेटा, एक पहला जब फिक्स्ड है, दूसरा फ्लक्चुएटिंग है। फिक्स के कंडीशन में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनता है और करंट अकाउंट बनता है। कैपिटल में बस कैपिटल अमाउंट रहेगा, करंट अकाउंट में जितने भी सारे खर्चे हैं, एक्सपेंसेस है, वो सारी चीज आ जाएंगे। फ्लक्चुएटिंग में दोनों मगअप कर देंगे, मिक्सअप कर देंगे। यहां तक क्लियर है, ठीक है। अच्छा, आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूं, अगर आपका पीएनएल अप्रोप्रिएशन बनता है तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट इजीली बनेगा, आपको इसको रटने की जरूरत नहीं है, बस कॉन्सेप्ट को समझिए, ठीक है। जस्ट जैसे अगर ये कुछ भी अमाउंट इसमें डेबिट साइड आया है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट आ जाएगा। वही चीज अगर क्रेडिट साइड आया तो इसमें क्या हो जाएगा, डेबिट साइड चला जाएगा। क्लियर है यहां तक, ठीक है। जैसे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड के केस में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट अलग से बनता है, तो यहां पर क्या करेंगे हम लोग, कैपिटल को लिखेंगे। कैपिटल किस साइड लिखा जाएगा, बाय बैलेंस बीडी। यहां पर कौन सा अमाउंट आएगा, कैपिटल का अमाउंट आ जाएगा। कौन सा अमाउंट, कैपिटल। फॉर एग्जांपल दो पार्टनर्स हैं ए और बी, दस दस हजार इन्वेस्ट किए तो दस दस हजार इधर आ जाएगा। फिर उसके बाद ये बैलेंसिंग फिगर रहेगा, ये क्या रहेगा, बैलेंसिंग फिगर। बैलेंसिंग फिगर मतलब इधर का टोटल करूंगा, इधर का टोटल करूंगा, जितना कम आएगा उस अमाउंट को इधर लिख दूंगा। क्लियर है बेटा यहां तक, ठीक है। उसके बाद सेकंड बनता है पार्टनर्स का क्या, आ, क्या बनता है, करंट अकाउंट बनता है। क्या बनता है, करंट अकाउंट। अब ये चीज याद रखिए, जैसे ये है, ठीक है, तो जो भी डेबिट में रहेगा वो क्रेडिट में चला जाएगा, जो भी क्रेडिट में रहेगा डेबिट में। किस चीज को छोड़ के, ये लॉस प्रॉफिट को छोड़ के, ऊपर वाला जो भी नेट प्रॉफिट या नेट लॉस रहेगा उसको छोड़ के। क्लियर है यहां तक। जैसे देखिए इसमें क्या आएगा, सबसे पहले इधर का उसको छोड़े तो अगला खर्चा क्या आएगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। डेबिट में है तो इधर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्रेडिट में लिख दिए, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन लोन डेबिट में है, इंटरेस्ट ऑन लोन क्रेडिट में लिख दिए। सैलरी एंड कमीशन डेबिट में इधर उल्टा आ जाएगा, कमीशन इधर लिख दिए, ठीक है। और कुछ भी अगर खर्चे आते हैं तो टू अदर एक्सपेंसेस करके इधर लिख सकते हैं, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक। उसके बाद अगर प्रॉफिट आता है तो आप प्रॉफिट को लिखोगे, ठीक है। अगर वही चीज अगर लॉस आता है तो आप क्या कर सकते हो, यहां पर एक मेंशन कर सकते हो, ठीक है, बाई, एक मिनट बेटा रुको, सॉरी, टू पीएनएल अकाउंट करके यहाँ लॉस लिख सकते हो। क्लियर है यहाँ तक। जरूरी नहीं है कि दोनों एक साथ आए, ठीक है, या तो ये आएगा या तो ये आएगा, क्लियर है यहाँ तक, या तो ये आएगा या तो ये आएगा। प्रॉफिट और लॉस एक साथ तो आ नहीं सकता, ठीक है, प्रॉफिट आएगा, अगर इधर प्रॉफिट आ रहा है तो इधर आ जाएगा, वही चीज लॉस आ रहा है तो इधर आ जाएगा। जैसे यहाँ पर बताया, दोनों में से जो भी बैलेंसिंग फिगर बचेगा उस साइड चला जाएगा, डेबिट का क्रेडिट हो जाएगा, क्रेडिट का डेबिट, जस्ट क्रॉस हो जाएगा, ठीक है, ये इधर चला जाएगा, ये इधर चला जाएगा इस अकाउंट में। क्लियर है यहाँ तक, समझ में आया। अच्छा अब देखिए इसके बाद भी तो टैली होगा बैलेंसिंग फिगर, इधर अगर ज्यादा हो रहा है तो इधर बैलेंसिंग फिगर, इधर ज्यादा हो रहा है तो इधर, तो इसमें मान के चलते हैं जैसे ये, ये दोनों में से एक चीज आएगा, अगर इधर बैलेंसिंग फिगर बच रहा है तो इधर बैलेंसिंग फिगर अमाउंट को लिखूंगा टू बैलेंस सीडी, ठीक है, कैरी डाउन लिखूंगा। अगर इधर बैलेंसिंग फिगर बच रहा है तो बाय बैलेंस सीडी। यहां तक क्लियर है, समझ में आया। दोनों नहीं होगा, जहां पर मैं ब्लू, ये ग्रीन और रेड मार्कर से मैं पार कर दे रहा हूं, दोनों में से एक ही चीज आएगा। क्लियर है यहां तक, या तो इधर बैलेंस बचेगा या तो इधर बैलेंस बचेगा, ठीक है, क्लियर है यहां तक। अब यह भी हो सकता है कि एक पार्टनर का इधर बैलेंस बच रहा है, बी पार्टनर का इधर बैलेंस बच रहा है, हो सकता है, क्लियर है, ठीक है। अच्छा अगला है फ्लक्चुएटिंग। फ्लक्चुएटिंग में क्या करते हैं, पार्टनर्स को मतलब नहीं उसका कैपिटल बढ़ रहा है या कम हो रहा है, हमको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बोलते हैं पार्टनर्स। तो यहाँ पर पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनता है, इसमें कैपिटल भी मिक्स हो जाता है। बाय बैलेंस बीडी जो है ना, ये कैपिटल अमाउंट है बेटा, ठीक है, ये जो कैपिटल यहाँ लिखते थे ना वही कैपिटल अमाउंट है। अब इसको और इसको मिला दूंगा तो बैलेंसिंग फिगर को अभी तो हटाना पड़ेगा मेरे को, ठीक है। फिर उसके बाद क्या आएगा, इधर का देख लो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिख दिए जो आता था, जैसे इंटरेस्ट ऑन लोन इधर भी है वही क्रॉस हो रहा है, ठीक है। सैलरी कमीशन प्रॉफिट, अगर प्रॉफिट है तो प्रॉफिट लिख दिया, वही लॉस है तो लॉस लिख दिया, ठीक है। ये चीज, ये दोनों में से एक ही चीज आएगा। वैसे ही इन दोनों में से भी क्या आएगा, एक ही चीज आएगा। ये क्या है आपका बैलेंसिंग फिगर, ये भी क्या है आपका बैलेंसिंग फिगर। क्लियर है यहाँ तक, समझ में आया, ठीक है। वैसे ही ये क्या हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा, टू इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, ठीक है, इसमें टू इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। अच्छा एक चीज आपको बताना भूल गया, यहाँ पर क्या आता है, ड्राइंग्स एक एक्स्ट्रा ऐड होता है बेटा। क्या होता है, ड्राइंग्स एक एक्स्ट्रा ऐड होता है, यहाँ भी एक एक्स्ट्रा ऐड होगा। क्लियर है यहाँ तक। Partners capital account current account समझ में आ गया, ठीक है। इसमें इस जो फिक्स बनाएंगे कैपिटल अकाउंट में बस कैपिटल रहेगा, ठीक है। करंट अकाउंट में ये सारी चीजें रहेंगी, बस एक्स्ट्रा क्या जुड़ जाएगा, ड्राइंग जुड़ जाएगा। जो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन बनाएंगे, डेबिट का क्रेडिट जाएगा, क्रेडिट का डेबिट जाएगा। वैसे ही फ्लक्चुएटिंग में क्या हो जाएगा, बस कैपिटल लिखेंगे, बाकी जो डेबिट का क्रेडिट, क्रेडिट का डेबिट, बस एक्स्ट्रा क्या जुड़ेगा बेटा, ड्राइंग्स। तो यहाँ पर स्टार मार्क कर लो, इसको भूलना मत बेटा, ठीक है, ड्राइंग्स इधर आता है करके। क्लियर है। इस चीज में ये जो है आप लोग का पूरा एक समरी है पार्टनरशिप का, जो फर्स्ट वाला चैप्टर है या जो बेसिक है, ठीक है, profit and loss appropriation account. Next lecture में हम लोग देखेंगे कि कैसे शेयर करते हैं या फिर कुछ अगर कोई नया एडमिशन होता है तो क्या होता है। अच्छा उससे पहले फर्दर मैं एक चीज मैं आपको एक बार क्विक रिवीजन दे देता हूं। जैसे प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन है, कैसे बनता है, नॉमिनल अकाउंट की तरह बनता है। नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या है, all expenses and losses debit, all income and gains credit. Clear है यहां तक। अच्छा कंपनी के लिए जो भी खर्चा होगा, खर्चा क्या, interest on capital, interest on loan, salary, commission या फिर कुछ भी अदर रिजर्व, ये सारे क्या हो जाएंगे, कंपनी के लिए खर्चा हो जाएंगे। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग उसके लिए इनकम, ठीक है। अगर क्वेश्चन में हमेशा दिया रहेगा या तो प्रॉफिट होगा या तो लॉस, वो प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट इधर, लॉस होगा तो लॉस इधर, बॉक्स कर दिया हूं मतलब दोनों में से एक ही चीज आएगा, ये चीज याद रखिए। वैसे ही बैलेंसिंग भी कर रहेगा, इधर बैलेंस बच रहा है तो प्रॉफिट होगा, इधर बैलेंस बच रहा है तो लॉस होगा, ठीक है। दोनों एक साथ नहीं आ सकता, दोनों में से एक ही चीज आएगा। क्लियर है यहाँ तक? वैसे ही सेम पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो क्या होगा, कैपिटल को हम लोग इधर लिखेंगे, बैलेंसिंग फिगर इधर आ जाएगा, ठीक है। पार्टनर्स का करंट अकाउंट बनाएंगे फिक्स के अंदर में, ठीक है, तो इधर का जितना भी खर्चा है, जैसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया, इंटरेस्ट ऑन लोन हो गया, सैलरी हो गया, ये सारे इधर आ जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अगर प्रॉफिट होता है तो प्रॉफिट भी जाएगा, अगर लॉस होता है तो लॉस भी आएगा, मतलब इन दोनों में से एक ही चीज आएगा, ये चीज याद रखना, जो भी क्वेश्चन से सॉल्व करोगे वो अमाउंट आएगा। फिर उसके बाद बैलेंसिंग फिगर निकालोगे, टैली तो होगा नहीं, बैलेंस तो निकालना पड़ेगा, इधर बैलेंस कमा रहा है तो टू बैलेंस सीडी, इधर कमा रहा है तो बाई बैलेंस सीडी। क्लियर है? वैसे ही पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में करेंगे, इसमें मगअप कर देंगे, ये बैलेंस को नहीं लिखेंगे, ये बैलेंस को भी नहीं लिखेंगे, कैपिटल का कैपिटल उतार दिए, बाकी इंटरेस्ट ऑन लोन कैपिटल जो भी चीज रहेगा खर्चा इधर आ जाएगा, ये जो भी रहेगा इधर आ जाएगा, बस एक्स्ट्रा क्या जुड़ेगा बेटा, ड्राइंग्स। क्लियर है यहाँ तक? इतने में हम लोग का लेक्चर खत्म होता है, ठीक है। इसमें इससे आपके जितने भी बेसिक क्वेश्चन है ये सारे बन जाएंगे आपके। क्लियर है? ठीक है, बाकी मिलते हैं अगले क्लास में।